हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका मेरा यूट्यूब चैनल गैड में दोस्तों आज में बात करने वाला हूँ कैश ऑन डेलिवरी ऑप्शन फ्रॉड के बारे में किस तरीके से लोगों के साथ फ्रॉड हो रहा है अगर आप किसी वेबसाइट पर जाते हैं और वेबसाइट आपको नई दिखती है या आपको लगता है कि यहाँ पास अच्छे समान मिलना है और आप महाँ पास देखते हैं कैश ऑन डेलिवरी ऑप्शन है कि नहीं और आप पार्सल देगा और जब आपको पार्सल देगा तो कहेगा कि आप कैश दीजिए आप पेमेंट करिए आप पेमेंट के लिए पैसा उसे देंगे और जब आप उसे पैसा देंगे और पैसा काउंट करना शूरू करेगा और आप अपना पार्सल देखना शूरू करेंगे अपने पास रख लेगा इधर उधर कर देगा और count करने का दिखावा करेगा तो आपको लगेगा कि count हो रहा है और बार में कहाईगा कि आपने कम पैसे दीए जब आप भी count करेंगे तो पैसा कम निकलेगा उसके बाद आप जाकर उसको और extra पैसा दे देंगे जो की आपके साथ धोका कर रहा है और जो पैसा उसने रख लिया वो उसके जेब में चला गया तो इस तरीका से cash on delivery option fraud भी हो रहा है अब आपको मैं दूसरा type का fraud बताता हूँ आज कल क्या हो रहा है बहुत जादा सुनाई दे रहा है कि कोई भी parcel किसी के घर आता है और delivery वो यह कहता है कि यह parcel आपके घर से किया गया है पतलब यह order आपके घर से किया गया है तो इसको आप receive करी और cash on delivery option है और इसका जो पैसा है आप दे दीजे या फिर आपका relative या neighbor ने इसे order किया है वो है नहीं तो आप यह order ले लिजे मुझे पैसा दे दीजे आप उनको deliver कर दीजे अबाद में तो लोग क्या करते है कि यह सोचते है कि यह order उनी के घर से आया है और भी ना सोचे समझे उसको पैसा दे देते है जिससे हो जाता है cash on delivery fraud अब एक नया तरीका का cash on delivery fraud मैं आपको बताने वा जाता है और product को बहुत दिस सस्ते दा में लगा दिया जाता है जब कोई customer उस website पर visit करता है तो उसको लगता यह website तो नहीं है और अच्छा का सा offer दे रहा है चलो देखते है cash on delivery option है कि नहीं अगर वो हम करते हैं तो हम safe रहेंगे तो वो लो cash on delivery option choose करते है उसके बाद क्या होत है आप यह सोचते हैं कि हमारा parcel आ गया आप उसको पैसा दे देते हैं और उसके बाद बाद में खोल के देखते हैं तो आप देखते हैं कि कटा फटा पुराना गंदा संदा समान product आपको मिला है और फिर आप data रिफरंट लिए apply करते हैं तो कुछ होने वाला नहीं है क्यों के parcel को देख लिया कि उसमें क्या है जब उनको पता लगया कि कोई फर्जी कपड़ा या product है उसमें तो उन लोग ने तुरंट उसको प्रैक करके और उसको वापस कर दिया कह देते हैं कि भाई हमाय कैंसिल कर रहा हूं मुझे नहीं लेना तो इस तरह से उनके साथ fraud होते होत है तो दोस्तों अगर आप कोई भी जगा या कोई भी नई website पर order कर रहे हैं और अगर आप cash on delivery option safe रहेगा तो safe नहीं है दोस्तों बहुत ही समझदारी से आजकल आपको online shopping करने हैं अगर आप को website पर जाते हैं तो उस website को अच्छे से देखिए कहीं ओ फरजी तो नहीं है और इस वीडियो को जादे जादे शेर करें ताकि दूसरे लोग भी सत्तर कराएं मेरे वीडियो अगर आपको अच्छे लग्यों तो प्लीज इसको like करेगा चैनल को subscribe कर देजेगा ताकि इस तरह के latest updates आपको आगे मिलती रहे तो फिर मिलेग एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए good bye